इसलिए हमारी भाषा में आज तक भी ऐसा चलता है कि देखो ये लोकगीत है, यहाँ लोग आ रहे हैं, यहाँ लोगों ने ऐसा किया, लोकी यहाँ ऐसा कर रहे हैं।
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Savitri की बात है जो आज के समय श्रावस्ती है। एक बार आनंद, आवुस आनंद, आयुष्मान आनंद भगवान बुद्ध के पास गए और वहां उनको आरभन वादन करके, आरभन का मतलब है आरंभ वादन, यानी बातचीत का शुरुआत का जो वादन का शब्द है जिसको अभिवादन भी बोलते हैं, करके एक और बैठ गए और पूछने लगे कि भंते, आप जो ये बताते हैं अपनी देशना में लोक, दरअसल ये लोक होता क्या है, ये लोक धम्मा क्या है? भगवान बुद्ध कहते हैं आनंद, ये जो शरीर है, पूरा का पूरा जो शरीर है, परिलोक यानी कि पूरी तरह से जो शरीर है, लोक को शरीर बोलते हैं। इसका जो धम्म है इसको बोलते हैं लोक धम्मा। और ये छह प्रकार का होता है। छह प्रकार का बना हुआ पूरा का पूरा जो होता है उसको बोलते हैं परिलोक धम्मा, यानी कि पूर्ण शरीर का धम्म बोलते हैं। और लोक धम्म अलग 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 ये छह प्रकार के होते हैं। वो कहते हैं जैसे चक्षु होता है, चक्षु यानी आंख होता है, तो आंख का एक धम्म है, यानी कि आंख का एक गुण है। वो क्या है आंख? आंख तो रूप है, रूप का मतलब वो हार्डवेयर है, शरीर का अंग है, कोई ऐसी चीज है जिसको आप छू सकते हैं, देख सकते हैं, जिसमें वजन है और जो जगह घेरती है, यानी आंख रूप है, हार्डवेयर है। और जो चक्षु है यानी आंख है, चक्षु है, उसका एक वियाणा होता है। वियाणा का मतलब है कि उसका साथ में एक डिजिटल कोड को बदलने का एक्ट होता है या एक सिस्टम होता है। कैसे होता है? जैसे हम अपनी आंख से, अपनी चक्षु से देखते हैं या कैमरा लेंस से देखता है, तो जितनी भी प्रकाश की किरण है वो उसकी एक फोटोजेनिक प्लेट होती है, सेंसर जिसको बोलते हैं, उस सेंसर पे जाकर गिरती है और वो सेंसर उस पूरी लाइट को डिजिटल कोड में बदल के आगे भेज देता है। तो जो ये प्लेट है जो लाइट को डिजिटल कोड में बदलती है, इसको वियाणा बोलते हैं। ये वियाणा है। तो कहते हैं एक आंख है, आंख का धम है और उसका एक वियाणा होता है, और फिर उस पर एक फस होता है। फस का मतलब है स्पर्श होता है। स्पर्श, जब तक लेंस पर लाइट नहीं गिरेगी वो एक्टिविटी नहीं होगा, यानी कोई काम ही नहीं होगा। तो सबसे पहले लेंस पर लाइट गिरेगी। ऐसे ही आंखों में सबसे पहले, चक्षु में सबसे पहले दृश्य जाएंगे। कैसे दृश्य हो सकते हैं? स्टिल हो सकते हैं या मूवेबल हो सकते हैं, यानी कि वीडियो हो सकती है या स्टिल फोटो हो सकते हैं, रुके हुए फोटो हो सकते हैं।
वो फोटो जब जाते हैं आंख पे गिरते हैं तो अंदर हमारा जो व्याणा होता है वो उसके कोड को डिजिटल कोड में बदल के हमारे ब्रेन को भेज देता है। बाकी का काम आगे मेमोरी से और ब्रेन से होता हुआ जाता है। तो फस जो होता है, फस का मतलब है कि स्पर्श होना, यानी कि लेंस पर लाइट गिरना। आंख का जो लेंस है उस पे जो दृश्य जो छूता है, उसको टच करता है, उसको पाली में फस बोलते हैं, यानी कि ये दृश्य टच किया तो वो कहते हैं कि फस धम्मा होता है। और फस धम्मा के बाद में फिर वेदनाएं होती हैं, सुखद वेदनाएं होती हैं, दुखद वेदनाएं होती हैं, असुखद और अदुखद वेदनाएं होती हैं। यानी कि हमने कोई दृश्य देखा आंख से, दृश्य देखने के बाद में जब वो डिजिटल कोड में बदल जाता है और हमारे मस्तिष्क में चला जाता है, मेमोरी में चला जाता है, उसके बाद आगे का काम होता है। आगे के काम में हमें पता चलता है कि ये जो दृश्य हमने देखा है ये सुखदाई है या दुखदाई है, या ना सुखदाई है ना दुखदाई है। जैसे हमने अपने बहुत प्रिय किसी वस्तु को या बच्चे को या देखा, हमें सुखदाई लगा। हमने देखा कि बच्चे को कोई नुकसान हो गया या घर में कोई नुकसान हो गया, ऐसा दृश्य देखा, वो दुखदाई हो गया। और हम सड़क पर चलते हैं, आम जनजीवन देखते हैं, वो पूरा दृश्य हम देखते हैं, ना वो सुखदाई है ना वो दुखदाई है, यानी उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हम चले चले जाते हैं। इस तरह से वो कहते हैं कि इसी प्रकार जीवा का होता है, यानी टेस्ट का होता है। इसी प्रकार होता है जो घ्राण है, या घ्राण का मतलब है जो नाक से होता है, नासिका से होता है, नाक से स्मेल सूंघने का होता है। इसी प्रकार हमारा जो सोत होता है, यानी कि जो सुनने का होता है कान से, और इसी प्रकार से हमारे काया है, पूरी पूरी जो स्किन है उससे होता है, और फिर सबसे आखिर में हमारे मन से होता है। ये छह प्रकार के जितने भी सेंसेस हैं, इनके जो धम्म हैं, ये इनका रूप का धम्मा है, इनका जो देखने का या सुनने का या चखने का जो धम्म है वो धम्मा है, या इनके टच होने का फर्स्ट का धम्मा है, फिर इनके दुखद और सुखद है। ये सारे मिलके जो बनाते हैं, यानी लोक शरीर के जितने भी अंग हैं ये सारे मिलके जो बनाते हैं, इसको बोलते हैं परिलोक धम्मा, यानी कि शरीर के पूरे धम्म बोलते हैं इसको। तो यहाँ जो हम लोक से अभिप्राय है वो विनय धम्म में, यानी कि विनय के नियम में, धम्म बताने में, सूत्रों में उसको लोक करके बोला जाता है। इसलिए हमारी भाषा में आज तक भी ऐसा चलता है कि देखो ये लोकगीत है, यहाँ लोग आ रहे हैं, यहाँ लोगों ने ऐसा किया, लोकी यहाँ ऐसा कर रहे हैं, लोग वहां वहां जा रहे हैं, परिलोक इसको बोलते हैं। एक परलोक होता है, यानी लोक से परे, शरीर से परे, और एक होता है परिलोक। परलोक में और परिलोक में अंतर है। परलोक का मतलब है शरीर के बाहर सारी चीजें, और परिलोक का मतलब है शरीर के पूरे जितने भी सेंसेस हैं वो सारे के सारे शरीर में, क्योंकि शरीर में जो इनपुट होता है, जो अंदर जाता है, वो इन पांच चीजों से जाता है, कान से या नाक से या पूरी पूरी स्किन त्वचा से या जीभ से या आंखों से, इन सब चीजों से जाता है। इसके अलावा शरीर में और कोई इंटेक या अंदर से कोई चीज नहीं जाती है। धन्यवाद।
शरणं गच्छामि।
Buddham शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Dhammam शरणं गच्छामि।
Sangham शरणं गच्छामि।
Sangham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।